वंदे मातरम। नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Guru YouTube चैनल पर। प्यारे साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं POK के बारे में, क्योंकि लास्ट क्लास मैंने POK के बारे में इंफॉर्मेशन दी थी कि सरकार पूरे तरीके से तैयार है POK को वापस लेने के लिए। अभी दोस्तों बहुत सारे कमेंट वहां पर मेरे को देखने को मिले कि सर POK एग्जैक्ट है क्या, कब ये PAKISTAN ने इस पर अधिकार कर लिया था या कब इसको हम वापस लेंगे। इस तरह की पूरी एक कंप्लीट वीडियो बनाओ जिसके माध्यम से हमें POK के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों मैंने काफी ज्यादा रिसर्च करके ये इंफॉर्मेशन हासिल की है। तो सबसे पहले जो PAKISTAN वाले व्यक्ति हैं वो इस वीडियो को मत देखिएगा, क्योंकि आप नेगेटिव कमेंट करेंगे और डिसलाइक करके जाएंगे। तो इससे अच्छा है कि आप लोग इस वीडियो को ना देखें। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो अभी से आप इसको स्किप कर दें। इसके अलावा भारतीय सभी लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं POK. ये भारत का जो POK वाला हिस्सा है, जो अपना जम्मू कश्मीर वाला हिस्सा है, वो मैंने यहां पर दिखाया हुआ है। एक बार मैं आप लोगों को भारत का पूरा नक्शा दिखा देता हूं मेरे भाई, जिसके माध्यम से आपको और क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। ये भारत का पूरा मैप है, ठीक है, ये भारत का मैप है और भारत के मैप के सबसे ऊपर वाले हिस्से पर बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि ये वाला जो हिस्सा होता है सर, ये हमारा जम्मू कश्मीर वाला हिस्सा है। अगर कोई मेरे से भारत का नक्शा बनाने के लिए कहेगा या आप लोगों से कहेगा तो हम लोग क्या करेंगे, बिल्कुल इसी तरीके से बना के रख देंगे कि जी ये भारत का नक्शा है। लेकिन क्या एग्जैक्ट हमारे पास अभी ये पूरा हिस्सा अवेलेबल है? तो हम लोग कहेंगे नहीं सर। क्या कह रहे हो सर, आपने इतनी बड़ी बात कैसे कह दी? जी मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं, क्योंकि अभी आज हम जो बात करने वाले हैं वो POK के बारे में बात करेंगे। इसके बाद हम सीओके यानी कि china occupied kashmir या अक्साई चाइना के बारे में चर्चा करेंगे, वो अगली वीडियो में करेंगे। क्योंकि इतना हिस्सा PAKISTAN ने कब्जाया हुआ है जिसको हम लोग बोलते हैं POK, और इधर वाला हिस्सा चाइना ने घेरा हुआ है जिसको बोलते हैं सीओके, china occupied kashmir. तो इस पर हम लोग एक अलग सी वीडियो बनाएंगे, आप लोगों को पूरी इंफॉर्मेशन देंगे। लेकिन फिलहाल हम POK के बारे में चर्चा करते हैं। POK कब अलग हुआ, क्या POK कभी भारत का भी हिस्सा था या नहीं था, इस पर पूरी चर्चा करेंगे। तो वर्ष 1947 से अगर मैं पहले की बात करूं तो न केवल POK, PAKISTAN भी भारत का ही हिस्सा हुआ करता था। तो दोस्तों वर्ष 1947 में ही POK का जो है वो नाम सामने आया। एग्जैक्ट POK है क्या, इसके बारे में समझना आप लोग। मैं इस पूरे के पूरे डायग्राम को एक जूम करके आपको अलग से दिखा देता हूं, जिससे कि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आज का हमारा मुद्दा जो है वो ये है कि POK क्या है। बने रहिएगा, वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी, लेकिन आपको इतने अच्छे से जानकारी हो जाएगी इस POK की कि POK वाकई में है किसका, भारत का है या किसी और देश का है, ये आपको पता लग जाएगा। ये बात है 30 जून 1947 की। अभी देश आजाद नहीं हुआ है भारत, इससे पहले की बात है, 30 जून 1947।
एक लॉर्ड माउंटबेटन हुआ करते थे, उन्होंने कहा कि भाई हम जो है वो भारत देश को आजाद करना चाहते हैं और भारत के दो टुकड़े करना चाहते हैं, एक PAKISTAN और एक भारत। लेकिन इन दोनों को अलग करने के बाद जितनी भी देशी रियासतें हैं, जितने भी लोग स्वतंत्र हैं, उन सभी से, क्योंकि हमारा जो भारत था वो अलग-अलग राज्यों में बटा हुआ था, अलग-अलग रियासतों में बटा हुआ था, कि हम सभी को ये मौका देते हैं कि आप चाहें तो PAKISTAN के साथ मिल सकते हैं, आप चाहें तो भारत के साथ मिल सकते हैं, आपको समय दिया जाएगा 15 अगस्त 1947 तक का। तो इस पूरी कहानी के बाद केवल तीन राज्य ऐसे थे जिन्होंने कहा कि हम भारत के साथ नहीं मिलना चाहते और ना ही हम PAKISTAN के साथ मिलना चाहते, हम अलग अपना देश बनाना चाहते हैं, जिसमें तीन राज्य थे। अब बोला तीन राज्य कौन-कौन से थे? सबसे पहले जूनागढ़, एक हैदराबाद और तीसरा जम्मू एंड कश्मीर। तो क्योंकि हम लोग यहां पर जम्मू एंड कश्मीर की बात कर रहे हैं, POK की बात कर रहे हैं, तो जम्मू और कश्मीर की बात करेंगे। बाकी जब कभी हम आगे वीडियो बनाएंगे तो हैदराबाद के बारे में भी आपको वीडियो देंगे, जूनागढ़ के बारे में भी वीडियो देंगे और अलग-अलग तरीके से सभी पर हम ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराते रहेंगे। अदर हमने एक चैनल बनाया है Research Guru, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर केवल इसी तरीके की रिसर्च वीडियोज आपको अवेलेबल होंगी, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों यहां पर जम्मू एंड कश्मीर भारत के साथ जुड़ने से मना कर देता है और PAKISTAN के साथ भी जुड़ने से मना कर देता है, कहता है कि भाई हम खुद आजाद रहने की कोशिश करेंगे और हम आजाद ही रहेंगे। उस समय इसके राजा हुआ करते थे महाराजा हरि सिंह। महाराजा हरि सिंह ने कहा कि हम तो आजाद रहेंगे, हमें ना भारत के साथ मिलना है ना PAKISTAN के साथ मिलना है। उसी समय 15 अगस्त 1947 को PAKISTAN का अलग हिस्सा हो गया, भारत का हिस्सा हो गया अलग, दोनों देश अलग अलग हो गए। यानी इसको देखिए, अभी यह POK वाला जो हिस्सा है वो पूरा का पूरा ये था, यानी हम ये कह सकते हैं कि अभी जो है POK बना ही नहीं है। POK बना था 1947 में, कब? अक्टूबर महीने के आसपास में। लेकिन अभी हम लोग कहां, अगस्त महीने में चल रहे हैं, तो अभी POK का कोई मैटर नहीं है यहां पे। अभी ये जो पूरा हिस्सा हमें दिखाई दे रहा है ये क्या है? जम्मू एंड कश्मीर। इसका राजा कौन है? राजा हरि सिंह। लेकिन अक्टूबर का महीना आता है जब ये अपने आप को आजाद घोषित कर लेते हैं और भारत से मिलने से मना कर देते हैं कि भाई हम नहीं मिल रहे किसी से भी। PAKISTAN को पता लगता है यार हरि सिंह ने जो है अलग रहने की कोशिश की और भारत से मना कर दिया है, और न इसके पास बहुत बड़ी सेना है न इसके पास आधुनिक हथियार है, तो फिर ऐसा करते हैं कि इस पर कब्जा करते हैं जम्मू एंड कश्मीर पर। अब दिमाग में ये चीज चलने लगी, अब फ्री में कोई भी चीज मिलेगी तो भाई कौन छोड़ेगा।
अगर तुम्हें पता है ये व्यक्ति कमजोर है, इसके पास कुछ प्रॉपर्टी है, आप घेरने के लिए तैयार हो जाओगे, क्या दिक्कत है। तो इसी तरीके से वहां के कुछ आदिवासी लोगों के साथ PAKISTAN ने बात रखी कि भाई ऐसे ऐसे है और आप शासन करना, कोई इश्यू नहीं और हम आपका साथ देते हैं, राजा हरि सिंह को हराएंगे। तो अक्टूबर के महीने उन्नीस सौ सैंतालीस में ये कबील कबीले वाले जो लोग होते हैं, आदिवासी लोग थे वहां के, है ना, इन लोगों के साथ मिलकर के PAKISTAN आर्मी ने पूंछ एक जगह है, पूंछ बोलते हैं जिसको, वहां पर अटैक कर दिया। लोगों की दुकानें जबरदस्ती खाली करवाने की कहा कि भाई दुकान खाली करो, ये हमारी है, घर खाली करो, ये हमारे हैं। किसने? उन आदिवासियों ने। किसके कहने पर? PAKISTAN के जो उस समय नेता थे उनके कहने पर और PAKISTAN की आर्मी के कहने पर। सपोर्ट PAKISTAN आर्मी का था, तो कौन क्या कर सकता है फिर, तो सोचने की बात है। तो अब धीरे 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 अक्टूबर महीने से लेकर के आगे महीनों तक इन्होंने, पाकिस्तानियों ने अटैक करना शुरू कर दिया। किस पर? जम्मू कश्मीर पर। अभी क्योंकि भारत का हिस्सा ही नहीं था जम्मू कश्मीर, आजाद हो गया था, राजा हरि सिंह इसके शासक थे, तो अब हमें क्या जरूरत थी। अब आप खुद से अपना देखिए किस तरीके से आपको करना है। तो यहां से मेरे भाई अटैक करना शुरू कर दिया PAKISTAN ने, क्योंकि ये पूरा देश इधर PAKISTAN है। जब PAKISTAN अटैक करना शुरू कर देता है तो धीरे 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 यहां अपना गुलमर्ग, सोनमर्ग होते हुए भाई आगे ये बढ़ते हैं और श्रीनगर तक पहुंच जाते हैं, लूटपाट करते हुए, सबको, किसी को मार रहे हैं, किसी को, किसी की दुकान को लूट रहे हैं, किसी के घर पर कब्जा कर रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से ही आगे बढ़ने लगे पाकिस्तानी। अब ये बात पहुंची राजा हरि सिंह तक। हरि सिंह उस समय श्रीनगर में बैठे हुए थे। अब उनके पास जैसे ही खबर पहुंची वो तो हिल गए, अब ये क्या हुआ। तो वो तुरंत रात में ही श्रीनगर से जम्मू कश्मीर, जम्मू आते हैं। जम्मू उनका एक पीएम हुआ करता था, एक उनका एक तरीके से उस समय का दीवान हुआ करता था, उस दीवान को ये दिल्ली भेज देते हैं। दिल्ली किस लिए? दिल्ली कहते हैं कि जाके भाई साहब पहुंचिए फटाफट, और अभी यहां थे, बोला आप एक काम करो फटाफट दिल्ली पहुंचो और भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू से बात करो, और जवाहरलाल नेहरू ही अब हमारी मदद कर सकते हैं, ठीक है, और कोई नहीं कर सकता, और कोई मदद नहीं कर सकता है। जवाहरलाल नेहरू के पास रात में ही दीवान उनका आता है और कहता है कि बिना किसी शर्त के हम भारत के साथ मिलना चाहते हैं और हमें मिला लिया जाए। हम अब ना ये कहेंगे आजाद रहना चाहते हैं, ना अलग रहेंगे, हम भारत के साथ जुड़ना चाहते हैं। उन्होंने कहा भाई ऐसे क्यों? बोला हमारे ऊपर PAKISTAN ने अटैक कर दिया है तो पंडित जवाहरलाल नेहरू और उनके साथ सरदार पटेल दोनों बैठे हुए थे, दोनों अपना बातें कर रहे थे। तो सरदार पटेल ने कहा ठीक है, कोई इशू नहीं है, अब हमारे साथ आइए, हम अपनी आर्मी को भेजते हैं, अभी पाकिस्तानियों को वापस भेज देंगे। उसी बीच सरदार पटेल जी की यह बात सुनते ही आ, उस समय कहा नेहरू जी ने कि नहीं, हम हिंसा नहीं करेंगे, अहिंसा परमो धर्म, हम गांधी जी के चेले हैं, हम ऐसे अटैक नहीं करेंगे। हाँ, ये बात ठीक है कि हम भारत के साथ, भारत को, भारत में अपना जो है इस जम्मू कश्मीर को मिला लेंगे, लेकिन तमीज से, ऐसे नहीं जैसे आप चाहते हो कि जाओ जी कब्जा कर लो, ऐसे नहीं। क्योंकि लॉर्ड माउंटबेटन का कहना था कि 15 अगस्त 1947 को कोई भी व्यक्ति या कोई भी देशी रियासत भारत के साथ जुड़ना चाहती है तो केवल उस पर राजा साइन करेगा, सिग्नेचर करेगा, हस्ताक्षर करेगा और भारत के साथ मिल जाएगा। लेकिन अगर यही कहानी 15 अगस्त 1947 के बाद होती है, कोई देशी रियासत भारत से जुड़ना चाहती है, तो फिर क्या करना होगा? तब आपको जनमत संग्रह करना होगा। यानी कहने का मतलब है कि जनता पर वोट करवाए जाएंगे या जनता से सलाह ली जाएगी कि आप किस देश के साथ जुड़ना चाहते हैं, या अगर हम भारत के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ेंगे या नहीं जुड़ेंगे। यह जानकारी साझा हुई। तो अब इन्होंने कहा कि भाई अगर हम डायरेक्ट अपने अंदर या अपनी अलग से राजनीति से हम इस जम्मू कश्मीर को अपने भारत में मिला लेते हैं तो भाई इससे जो है <clears throat> ब्रिटेन प्रतिष्ठा पर क्या होगा, भाई दाग लग जाएगा, क्योंकि विलय पत्र तो उन्होंने अलग तरीके से कहा है और हम अलग तरीके से कोशिश करेंगे। तो लॉर्ड माउंटबेटन तो बढ़िया आदमी है यार, गड़बड़ हो जाएगी। लेकिन ये बात उन्होंने उस समय गलत कही थी, क्योंकि आपने आपकी आपने नेहरू जी की पॉलिसी को पढ़ा होगा। अब देखो कुछ लोग ऐसे हैं जिनको, क्योंकि मैं ना तो बीजेपी का प्रवक्ता हूं, ना मेरे को कांग्रेस कुछ पैसे देती है, मैं सच्चाई का साथ देता हूं। अगर कोई गलत है तो डेफिनेटली गलत है, सही है तो बिल्कुल सही है, क्योंकि हमारा देश लोकतांत्रिक देश है, आप लोग सब जानते हैं। सच्चाई का साथ देना चाहिए, किसी पार्टी को कभी सपोर्ट नहीं करना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति अच्छा काम कर रहा है ठीक है, गलत कर रहा है तो वो भी ठीक है। यहां पर इंदिरा गांधी जी वाकई में अच्छी थी, उनकी जो फॉरेन पॉलिसी थी वो एक तरीके से रियल स्टिक थी, यानी एक तरीके से हम कह सकते हैं बिल्कुल एक तरीके से वो रियलिटी में काम करती थी। लेकिन वहीं अगर नेहरू जी की हम फॉरेन पॉलिसी को देखें तो इनकी आइडियल स्टिक या आदर्शवादी जो है पॉलिसी थी, जो कि ये पॉलिसी कभी भी ठीक नहीं हो सकती है। इस चीज में नरेंद्र मोदी जी की जो पॉलिसी है वो फिर भी ठीक है, उस समय <clears throat> इंदिरा गांधी जी की पॉलिसी बेटर थी, बहुत अच्छी थी।
इंटरनेशनल मुद्दों पे कभी पढ़ोगे तो आपको चीजें समझ में आएंगे। हम छोटी छोटी किताबें पढ़ के क्या करते हैं, किसी भी टीचर को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। एक वीडियो मैंने बनाई थी तो बहुत लोगों ने उसमें कहा सर आपको नॉलेज नहीं है बहुत ज्यादा, आप इस वीडियो को क्यों बना रहे हो। जितनी नॉलेज मैं दे रहा हूं वो सही नॉलेज है, गलत कुछ भी नहीं था, ठीक है। और आपको लगा कि आप इस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं तो दूसरी पार्टी जो विपक्ष पार्टी के थे वो गाली देना स्टार्ट कर देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। आप भी किसी भी पार्टी के एकदम ये मत बनो कि हम प्रवक्ता हैं जिसके, नहीं, गलत कर रहा है तो उसको गलत का जवाब दो, सही कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, ये समझो। अच्छा, 26 अक्टूबर 1947 को सरदार पटेल जी के कहने पर या सरदार पटेल जी के कहने पर और जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा चलो ठीक है, काम करते हैं, जम्मू कश्मीर को अपने साथ शामिल कर लेते हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर को हम जो शामिल करेंगे वो तीन मुद्दों को हम अपने पास रखेंगे, बाकी उनका इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन स्वयं स्वतंत्र होगा जम्मू कश्मीर का। बोला डिफेंस, फॉरेन और कम्युनिकेशन यानी संचार, ये तीनों डिपार्टमेंट हमारे सेंटर के अंदर होंगे, बाकी सारे के सारे डिपार्टमेंट किसके अंदर होंगे, जितने भी इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन होंगे वो जम्मू कश्मीर सरकार खुद देखेगी। तो अब निकल के आया ARTICLE370 तैयार हुआ। ARTICLE370 तैयार हुआ और एक तरीके से इस पर काम स्टार्ट कर दिया गया। लेकिन जैसे ही ये आर्टिकल बना और ये सारी की सारी रणनीतियां हुई, तुरंत भारत सरकार ने अपनी आर्मी को भेज दिया दिल्ली से, बोला चलिए जी जम्मू कश्मीर पहुंचिए और जितने भी पाकिस्तानी भारत में आ रहे हैं पकड़ लो सबको और इनको मारो और भगाओ इनको। तो भारतीय हमारी जो आर्मी है, जो हमारी भारतीय सेना है, ये कभी डरती नहीं है और सबसे विश्व की सबसे बहादुर सेना हमारे देश की है। जितने बहादुर हमारे देश के सिपाही हैं, दुनिया का कोई भी सिपाही इतना बहादुर नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि हम अपने रुपए के लिए काम नहीं करते, पैसे के लिए काम नहीं करते, हम भारत माता के लिए काम करते हैं। और हर एक भारतीय के खून के अंदर देशभक्ति है। तो अब जब यहां से आर्मी भेज दी गई तो आर्मी ने इनको श्रीनगर जम्मू कश्मीर से खदेड़ना चालू कर दिया और खदेड़ते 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 जो अभी एलओसी वाला हिस्सा है वहां तक ले गए। और वहां से बात की गई होम मिनिस्ट्री में और प्रधानमंत्री जी से कि हम यहां तक ले आए हैं और 24 घंटे का समय और लगेगा, हम PAKISTAN पर भी कब्जा कर लेंगे। उधर नेहरू जी की एक बहन थी विजय लक्ष्मी पंडित। नेहरू जी ने कहा एक काम करो, ये लड़ाई झगड़ा चल रहा है जो कि गलत है, ऐसे नहीं होना चाहिए, आप एक काम करिए यूएनओ पहुंचिए ये फाइल लेकर के, और यूएनओ जाकर के आप क्या कीजिए, कहिए कि PAKISTAN जबरदस्ती जो है वो हमारे देश में घुस रहा है। अब यहां से सीधा खबर वो लेकर के पहुंची यूएनओ।
अब यूएनओ क्या है? यूएनओ एक ऐसी संस्था है कि अगर किसी में भी झगड़ा हो रहा होगा दो लोगों में तो उनके बचाव के लिए वो कोशिश करती है कि इनमें लड़ाई झगड़ा ना हो, सहमति कराती है। अब यूएनओ की बात सबको माननी पड़ती है, जितने भी देश यूएनओ से कनेक्टेड हैं। तो अब यूएनओ ने कहा कि ठीक है भाई, एक काम करो, झगड़ा बंद करो, जो जहाँ है वहीं रुक जाएगा। तो अभी तक हमारी जो आर्मी है, अभी तक जो हमारी आर्मी है, भारत सरकार की आर्मी, वो केवल इस क्षेत्र तक पहुँच पाई थी, यहाँ तक पहुँच पाई थी। ठीक, ये हालाँकि ये पूरा हिस्सा इंडिया का था, भारत का था, लेकिन अभी इनको खदेड़ते खदेड़ते, क्योंकि ये पाकिस्तानी तो यहाँ जम्मू कश्मीर श्रीनगर तक यहाँ तक आ चुके थे, इनको मारते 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 वापस तक लेकर गए। लेकिन जैसे ही यूएनओ के द्वारा खबर आई तो तुरंत नेहरू जी ने कहा कि भाई युद्ध शांत करो, युद्ध अब नहीं होगा, जो व्यक्ति जहाँ है वहीं रहेगा। और यूएनओ, यूएनओ ने कहा कि इस बात को आप, मतलब जो युद्ध हो रहा है इसको यहीं खत्म करो, जो व्यक्ति जहाँ है वहीं तक उनका अभी शासन होगा, बाद में देख लेंगे POK को। और बाद में किस तरीके से देखेंगे कि जो यहाँ के लोग चाहेंगे अगर भारत के साथ जुड़ना तो जुड़ जाएँगे, अगर चाहेंगे PAKISTAN के साथ जुड़ना तो जुड़ जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं है। यह सुनकर के भारत सरकार ने कहा भाई आर्मी वालों या हमारे फौजी भाइयों, आप जहाँ हो वहीं शांत हो जाओ, अब मत लड़ो किसी से। तो ये उस समय का ये POK बना। उस समय इस पूरी लाइन का नाम हुआ करता था सीज फायर। ये सीज फायर यूएनओ के द्वारा ही तैयार की गई थी और कहा गया था सीज, सीज मतलब क्या होता है, रुकना, फायर मतलब, फायर मतलब जो अटैक वगैरह होते हैं, जो हम एक तरीके, एक तरीके से कहते हैं गोलीबारी होती है। तो यहाँ कहा कि गोलीबारी को रोकने का काम ये लाइन करेगी, आप इधर नहीं आएँगे और भारतीय इधर नहीं जाएँगे, ये अलग हो गया, तो सीज फायर बना दिया। लेकिन इसका बाद में लगभग 1972 में नाम बदल करके कर दिया गया LOC, line of actual control, line of actual control. ठीक है, अब जब इसका नाम रख दिया गया 1972 में, तो अब इस लाइन को बोला जाता है क्या, एलओसी। इसके ऊपर है POK, Pak occupied Kashmir, Pakistan अधिकृत जो अपना हिस्सा है उसको हम POK बोलते हैं। PAKISTAN ने अभी कब्जा किया हुआ है इन पर। अब क्योंकि यहाँ पर मेरे भाई हिंदू लोग तो है नहीं, सभी मुस्लिम लोग हैं। हिंदू लोग नहीं है तो कोई भी ये नहीं कहेगा कि भारत के साथ जुड़ना है। स्टार्टिंग में पहले ये लोग कहते थे कि हम तो PAKISTAN के साथ जाएँगे, PAKISTAN के साथ जाएँगे, PAKISTAN के साथ जाएँगे। लेकिन एक बात खास तौर पे ध्यान रखना कि सच बोलने वाला दोस्त ज्यादा अच्छा है, चाहे वो आपके मुँह पे आपकी बेइज्जती कर दे, लेकिन ऐसा दोस्त जो मीठा है आपके मुँह पे बहुत अच्छा बोलता है और उसके कारनामे आपकी जड़ों को खोखला करने पर लगे हुए हैं, उस दोस्त से दोस्ती तोड़ देना ही ज्यादा बेहतर है।
ऐसा ही PAKISTAN करता है। PAKISTAN जिसके पास बैठेगा उसी के जो है जड़ों को कमजोर करने की कोशिश करता है। धीरे धीरे जितने भी हमारे मुस्लिम लोग, हमारे मुस्लिम भाई यहां POK के क्षेत्र में रहते हैं, इनको आर्थिक और सामाजिक तौर पर इतना प्रताड़ित किया गया, इतना परेशान किया गया, ना तो ये यहां पर एजुकेशन कर पाते हैं, पढ़ाई कर पाते हैं, ना इनके पास अस्पताल है, ना इनके पास पढ़ने के लिए स्कूल है, ना इनकी सड़कें पक्की हैं। ये अपने जीवन को बिल्कुल साधारण तरीके से जी रहे हैं जैसे पुराने समय में जिया करते थे। अब सोचिए अगर ये हिस्सा भारत के अपने अधीन होता तो आज इसकी आर्थिक व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था PAKISTAN से कई गुना अच्छी होती। तो अभी बेचारे ये हमारे भाई, क्योंकि हमारा ही ये POK वाला हिस्सा खुद हमारा है, ये मुस्लिम भाई हमारे भारत देश के हिस्से हैं, PAKISTAN का हिस्सा नहीं है। अभी ये POK हमारा हिस्सा है, इसे हम लेकर रहेंगे और हंड्रेड परसेंट लेकर रहेंगे, चाहे हमें कुछ भी करना पड़े। अभी हुआ क्या कि यहां पर PAKISTAN ने स्कूल, सड़कें, कॉलेज बनाने के बदले आतंकवादी संगठनों को बनाने को बढ़ावा दिया। यहां कश्मीर पर भी कब्जा किया तो इसका नाम रख दिया azad kashmir। ये वाला जो क्षेत्र है ना, ये POK के साथ साथ इसको azad kashmir कहता है PAKISTAN। azad kashmir, azad kashmir इसको कहता है PAKISTAN। ठीक, तो इस तरीके से ये पूरी की पूरी कहानी हुई थी। अब बात आती है कि भाई क्या हम इस POK को वापस ले सकते हैं? तो अब देखिए यहां पर मैं एक तारीफ करना चाहूंगा बीजेपी सरकार, बीजेपी सरकार की, और बीजेपी में केवल कुछ एक दो ऐसे नेता हैं, बाकी तो सब आजकल अपने जो है काम को काम चोरी कर रहे हैं और मौज मस्ती कर रहे हैं, उन्हें कोई मतलब नहीं है देश दुनिया से। कई जगहों पर नरेंद्र मोदी जी गलत हैं, मैं ये कहूंगा हाँ गलत हैं, किसानों के प्रति बिल्कुल गलत है, उनका स्वभाव बिल्कुल भी अच्छा नहीं है किसानों के प्रति, मजदूरों के प्रति बिल्कुल भी अच्छा स्वभाव नहीं है। हाँ, हालांकि इंटरनेशनल मुद्दों पे अच्छा काम कर रहे हैं कहा जाएगा। इन्होंने धारा 370 को हटाया, रातों रात उन राजनेताओं को नजरबंद किया जो POK की अलग रखने की डिमांड किया करते थे या POK को PAKISTAN में मिलाने की डिमांड किया करते थे। ऐसा कोई दूसरा प्रधानमंत्री मेरे हिसाब से नहीं कर सकता है, यह केवल नरेंद्र मोदी जैसा ही कोई राजनेता कर सकता है, या इंदिरा गांधी कर सकती थी, या कोई ऐसा गर्म खून वाला नेता होगा वो कर सकता है। तो ऐसा नरेंद्र मोदी ने कहा, किया और धारा 370 हटा दी गई। और धारा 370 हटाते ही पूरा शासन जम्मू एंड कश्मीर या जम्मू एंड कश्मीर, अभी POK पे तो PAKISTAN का अधिकार है, इसके बारे में एक मिनट में चर्चा करते हैं। अभी पूरे जम्मू एंड कश्मीर पर जो शासन है वो किसका है? केंद्र सरकार का, यानी प्रेसिडेंट का शासन है।
और मंत्री परिषद ही प्रेसिडेंट बनाती है, और मंत्री परिषद का ही हिस्सा कौन होता है? पीएम, प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री। तो यहाँ पर शासन कौन करेगा? प्रधानमंत्री। और अगर प्रधानमंत्री शासन करेगा तो अब आर्मी सीधा जाकर के कुछ भी कर सकती है। और यहाँ ये अब बना दिया गया है लेह लद्दाख, इसको लद्दाख बना दिया गया है। ये पूरा हिस्सा यहाँ से यहाँ तक का लद्दाख का हिस्सा है। अभी न्यू मैप में आपको दिखा दूँगा, चिंता ना करें। लेकिन इस POK को लेकर के ये दिमाग में है कि सर इसको वापस कैसे लिया जाएगा, इसको वापस कैसे लिया जाएगा। इसको लेने के दो तरीके वापस हैं। एक तो यह है कि यहाँ के सभी लोग ये कहें कि हमें भारत के साथ मिलना है। अब क्या POK के लोग ये कहेंगे हमें भारत के साथ मिलना है? जी वो कह रहे हैं, बोल रहे हैं बार बार कि भाई हमें तो भारत के साथ मिलना है। ये परेशान हो गए यहाँ पे लोग, बहुत परेशान हो गए, इतना मजबूर हैं, इतना मजबूर हैं कि ये सोचते हैं कि अगर भारत के साथ आज हम मिल जाते तो आज हम कहाँ होते। अब सोचिए यार, यूएसए हमारे देश के साथ मिलना चाहता है, ये तो POK है। यूएसए जैसी कंट्री हमारे देश के साथ काम करना चाहती है, हमारे साथ मिलना चाहती है, ये तो POK है। पहली बात, इस तरीके से भी तैयार हैं बिल्कुल लोग। लेकिन दूसरा तरीका यह है कि केवल इंडियन आर्मी को 24 घंटे का समय दिया जाए तो वापस लेकर के, अब छोड़िए POK तो छोड़िए, लाहौर तक जा, जा सकती है भारतीय आर्मी, इतनी खतरनाक है। और केवल 24 घंटे में ऑपरेशन किया जा सकता है, पूरे POK पर कब्जा किया जा सकता है। अच्छा एक बात ध्यान रखना, मैं एक बार देखो अब यहाँ पर आऊँगा बीजेपी की बुराई लेकर के, क्योंकि अगर आप मैं तारीफ करता रहूँगा तो आपको यह लगेगा कि आप बीजेपी के भक्त हैं। नहीं, नरेंद्र मोदी चाहते तो 2014 से इसी विवाद को बार बार अपने वोट के चक्कर में उठा रहे हैं कि जी POK हमारा है, POK हमारा है। अरे भैया POK आपका है तो आप कब लोगे इसको, ये बताओ कब लोगे? 2014 से आज 2023 आ गया, 2024 में चुनाव है। अगर चुनाव में आप जीत, जीत जाते हो तो फिर आप 4-5 साल हमको बेवकूफ बनाओगे, और हार जाते हो तो फिर आपकी तो कहानी खराब, फिर कौन लेकर के आएगा इस POK को? तो मैं आपसे हाथ जोड़ करके विनम्र निवेदन करता हूँ मोदी जी, आप इस पहले POK को ले, POK को लेकर के आइए, मेरा वोट आपको होगा डेफिनेटली 100%। और अगर आपने इस पर स्ट्राइक नहीं की या इसको आप वापस नहीं लेकर के आए 2024 तक, तो मैं सोचने पर मजबूर हो जाऊँगा कि कहां मुझे वोट करना चाहिए। ये मेरा ओपिनियन है और हर व्यक्ति स्वतंत्र है अपनी बात रखने के लिए। मैं चाहता हूं कि POK वापस आए, शायद आप लोग भी POK को वापस लाना चाहते होंगे, तो मेरे भाई किसी भी तरीके से इस पर जो है कार्रवाई की जाए, ठीक है, और POK को वापस लाया जाए। ये दो तरीके पीओ को, POK को वापस लाने के हैं। और हाँ, एक बात ध्यान रखना, अब नहीं तो कभी नहीं, समझ लेना। फिर दूसरा कोई अगर नेता बनता है या पार्टी चेंज होती है तो उसका दिमाग कैसा है नहीं पता, लेकिन मुझे विश्वास है कि आप कर सकते हो, तो प्लीज इस पर जरूर कार्रवाई करना। यह पूरी कहानी थी POK की।
अब मैं आप लोगों को एक दो बार इसके कुछ फोटो वगैरह दिखा देता हूं। देखो जैसे ये राजा हरीश सिंह हैं जो कि जम्मू एंड कश्मीर के राजा हुआ करते थे। ये सरदार पटेल हैं जिन्होंने भारत का एकीकरण करने में बहुत मेहनत की थी, यानी जितनी भी देशी रियासतों को जोड़ा गया था वो इनके द्वारा ही इकट्ठा किया गया था। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, ठीक है। और ये हैं लॉर्ड माउंटबेटन, इनका नाम बेशक लॉर्ड माउंटबेटन है। इनको ये तक पता नहीं था कि भारत और PAKISTAN को अलग किया जाए तो कहां से सीमा रखी जाए, ठीक है, क्योंकि इनको क्या था, एसी और ऑफिस में बैठने वाले व्यक्ति हैं, इनको कहां नॉलेज है। मेरे भाई कभी आप ऐसी किताबें पढ़ोगे जब भारत और PAKISTAN का विभाजन था तो आपकी आंखों से आंसू आ जाएंगे, ठीक है, आंखों से आंसू आ जाएंगे, रोने लग जाओगे। ये मैं स्टोरी आप लोगों को लेकर के आऊंगा भाई, पूरी मेहनत के साथ अलग-अलग किताबों से साझा करके ये स्टोरी आपको देता रहूंगा कि जब भारत और PAKISTAN का विभाजन हुआ था तो पाकिस्तानियों ने कितना ज्यादा जो है हंगामा किया था। और ये पाकिस्तानियों की भी गलती नहीं थी उस समय, गलती थी इन लोगों की जो लॉर्ड माउंटबेटन जैसे व्यक्ति थे, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों हम लोग, ये भारत का नक्शा है, आपको पता है कि ये पूरा जम्मू कश्मीर पहले हमारा हुआ करता था, अभी यहां पर ये POK PAKISTAN के पास है, इसी को वापस लेने के लिए पूरा ये हमारी जो है झगड़ा चल रहा है। इसके बाद यहां पर जो ये है, ये है PAKISTAN, ठीक, ये पूरा PAKISTAN है, ये इंडिया है जो उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अलग हुआ था PAKISTAN भारत। हालांकि ये अपना स्वतंत्रता दिवस चौदह अगस्त को मनाता है, ठीक। इसके अलावा मेरे भाई ये पूरी की पूरी वीडियो थी। इसके अलावा अब एक वीडियो मैंने बनाई है कि अभी जो है वो, अ, Gorkha commando, स-, अ, गर-, Garuda commando, sorry Garuda commando और एफ, एफ नहीं, मिग 29 जो आपका फाइटर JET है, इन सभी को लगा दिया गया है श्रीनगर में, और कभी भी ये स्ट्राइक होने के चांस हो सकते हैं। तो मैं तो बस यही प्रार्थना करता हूँ कि जल्दी से हो जो भी हो, ठीक है। आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर बताना, और ऐसी ही और नॉलेज गेन करने के लिए और जानकारी पाने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा संख्या में शेयर करें। और ऐसी ही दूसरी एक चैनल है जिस पर हम स्टोरी लेकर के आएंगे, इतिहास की पूरी स्टोरी, एंसेंट हिस्ट्री से लेकर के आधुनिक भारत तक की पूरी कहानी, रियल कहानी आप लोगों को उस चैनल पे मिलेंगे। तो Research Guru YouTube चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।